StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, इसमें कोई डाउट नहीं है कि आज भी बैंकों के द्वारा कस्टमर्स के ऊपर काफी हैवी पेनल्टी लगाई जाती है in case of any default. मतलब अगर आपने कोई लोन लिया है, चाहे पर्सनल लोन हो गया, होम लोन हो गया, और इन केस किसी महीने अगर आप ईएमआई पे नहीं कर पा रहे हो तो यहां पर जो भी पेनल्टी लगाया जाता था, चार्जेस लगाए जाते थे, उन चार्जेस के ऊपर भी चार्जेस लगाया जाता था। और इस तरह की कई सारी कंप्लेंट्स आरबीआई के पास आई और फाइनली आरबीआई ने इसको देखते हुए नए गाइडलाइंस जारी किए हैं। ये आप देख सकते हो, lenders can not levy penal interest on loan accounts from January 1। तो इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, आरबीआई ने यहां पर क्या किया है, और इसके साथ साथ स्पेसिफिकली पर्सनल लोन के ऊपर भी कुछ चेंजेस किए हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, 23 ऑफ अगस्त से हमारा 3 लाइव बैच स्टार्ट हो रहा है। Pure English, pure Hindi, English batch. इन सभी बैचेस में प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी आपको तैयारी कराई जाती है। Live classes, personal mentorship, test series, कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक है, वहां पर जाकर आपको यूज करना है कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो यह देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एटीन्थ ऑफ अगस्त को ही यहां पर नई गाइडलाइंस जारी की, जिसके तहत जो बोरोवर्स के ऊपर पीनल चार्जेस लगाया जाता था वो एक्चुअली पीनल चार्जेस था ही नहीं, इनफैक्ट उसको बोला जाता था पीनल इंटरेस्ट। जी हां, मैं आपको बता दूं कि अभी तक क्या हो रहा था, जो बैंक हैं जो भी यहां पर चार्जेस लगाते थे, पेनल्टी लगाते थे, वो पीनल इंटरेस्ट लगाते थे। मैं आपको ये एक एग्जांपल से समझाना चाहता हूं ताकि सब कुछ आपका क्लियर हो जाए। जैसे कि मान लीजिए किसी ने 1 करोड़ का होम लोन लिया है, ठीक है, और हर महीने मान लो इसको 2 लाख रुपए का ईएमआई जाता है, मतलब कि वो पर्सन 2 लाख रुपए ईएमआई पे करता है हर महीने, ठीक है। अब मान लो किसी महीने वो ईएमआई पे नहीं कर पाया, ये 2 लाख रुपए पेमेंट नहीं कर पाया, तो उस केस में बैंक ने क्या किया, मान लो उसके ऊपर बीस हजार रुपए का चार्जेस लगा दिया, ठीक है। मैं जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूं, कुछ भी हो सकता है, 10,000 20,000 जो भी होगा, 20,000 का यहां पर चार्ज लगा दिया। लेकिन बैंक क्या करते थे ना, ये 20,000 रुपए उसके उसके प्रिंसिपल अमाउंट में जोड़ देते थे, मतलब उसका जो भी बकाया है ना उसके ऊपर जोड़ देते थे। इससे होता क्या था कि जो भी लोन का अमाउंट है उसमें जब अब ये ऐड हो जाता है तो उसके ऊपर भी चार्जेस लगने लगता है, मतलब कि ये बैंक चार्ज तो लगा ही रही है 20,000 और फिर उसके ऊपर भी इंटरेस्ट चार्ज कर रही है। आ रहा है समझ में? तो ये बहुत बड़ी परेशानी हो गई थी, जिसकी वजह से बहुत से लोगों का पैसा जाता था, फाइनेंशियली बहुत लोग स्ट्रेस हो जाते थे। और इसी सारी चीजों को देखते हुए आरबीआई ने साफ साफ कहा है कि जो बैंक हैं वो पीनल इंटरेस्ट अब नहीं लगा सकते। जी हां, अब वो पीनल इंटरेस्ट नहीं लगा सकते। अब उनको क्या लगाना पड़ेगा? पीनल चार्जेस, मतलब एक स्पेसिफिक अमाउंट उनको चार्ज करना पड़ेगा in case of any default. और इसके साथ साथ यहां पर आप देख सकते हो बोला गया है कि जो भी चार्जेस लगाएगा बैंक वो रीजनेबल होना चाहिए। कहने का मतलब ये नहीं कि मनमाने तरीके से, जैसे मैंने अभी आपको बताया ना 2 लाख का ईएमआई है, अब इसके ऊपर बैंक ये नहीं कह सकता कि हम आपके ऊपर 1 लाख रुपए का चार्ज लगा देंगे क्योंकि आपने ये, ये जो अमाउंट है वो पेमेंट नहीं किया एक महीने, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, वो रीजनेबल होना चाहिए, गाइडलाइंस के हिसाब से होना चाहिए। और ये सारी चीजें मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली आरबीआई ने यहां पर गाइडलाइंस जारी की है on penal charges in loan accounts under the fair lending practices, मतलब कि चीजों को थोड़ा सा और सही बनाया जा रहा है ताकि कस्टमर्स को चीट ना किया जा सके। अब ये सारी चीजें क्यों की गई आरबीआई के द्वारा? जाहिर सी बात है आरबीआई को बहुत सारी कंप्लेन आई होगी, आरबीआई ने पाया होगा कि जो रजिस्टर्ड एंटिटीज हैं, रजिस्टर्ड एंटिटीज का मतलब हो गया वही बैंक्स वगैरह जो आरबीआई से के साथ रजिस्टर्ड होते हैं, तो वो लोग क्या कर रहे थे, बहुत सारे पीनल रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा रहे थे over and above the applicable interest rate. मतलब कि जितना इंटरेस्ट रेट लग रहा था वो तो लग ही रहा था प्रिंसिपल अमाउंट में जो आपने लोन लिया है, लेकिन उसके ऊपर जो आपके ऊपर चार्जेस लगाया जा रहा था उसके ऊपर भी और एक्स्ट्रा यहां पर इंटरेस्ट लगाया जा रहा था, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसमें ध्यान रखिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई बैंक एक तरह से धोखाधड़ी कर रहा था, क्योंकि क्या होता है ना कि जब आप कोई लोन वगैरह लेते हो, आपने देखा होगा कितने सारे पेपर्स वगैरह साइन करने पड़ते हैं, बहुत सारे पेपर्स के सिग्नेचर करने पड़ते हैं, उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस, रूल्स, इतने सारी चीजें होती हैं। आपको लगता है कि एक नॉर्मल इंसान वो सारे टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ पाता है, नहीं पढ़ पाता। और इसी की वजह से क्या है, उस टर्म्स एंड कंडीशन में पहले ही बैंक उसके अंदर छोटा सा लिख देते थे कि ये ये चीजें होंगी अगर आप ऐसा नहीं करोगे, और यही कारण है जिसकी वजह से ये चीजें बहुत लंबे समय से चलती आ रही थी। अब पीनल चार्ज जो अब लगाया जाएगा, जो मैंने आपको बताया वो क्या है, penal charge is an additional charge a lender levies on a borrower in case of delay in payment. मतलब आपने कोई लोन लिया है, उसके ऊपर आपको ईएमआई पे करना है, हर महीने आप बीस हजार रुपए ईएमआई पे करो, किसी महीने मान लो आपको दिक्कत आ गई, आपने बीस हजार पेमेंट नहीं किया, तो उसके ऊपर जो चार्ज लगता है, जो पेनल्टी लगती है, उसी को हम कहते हैं पीनल चार्ज। तो अब आप खुद सोच के देखो, अगर मान लो आपको दो हजार रुपए का पीनल चार्ज लगाया जा रहा है, तो आप तो सिर्फ चाहोगे ना कि मैं दो हजार रुपए पेनल्टी दे दूं क्योंकि आपने पेमेंट नहीं किया, चलो वो तो बात ठीक है, लेकिन अगर बैंक इस दो हजार रुपए के ऊपर भी इंटरेस्ट लगाने लग जाएगा तो ये तो सरासर धोखाधड़ी हुई। तो इसी की वजह से यहां पर ये चीजें अब नहीं होंगी। अब, अब यहां पर सिर्फ पीनल चार्ज लगेगा और ये जो मैंने आपको बताया पीनल इंटरेस्ट, वो अब यहां पर नहीं लग पाएगा। अब क्वेश्चन यहां पर यह भी है कि ये किसके ऊपर लागू होगा, क्या सभी बैंकों के ऊपर होगा? बिल्कुल, यहां पर देश में जितने भी बैंक्स हैं, including small finance bank, regional rural banks, इन सभी के ऊपर यह लागू होगा। किसके ऊपर लागू नहीं होगा? जो, जो यहां पर पेमेंट बैंक्स हो गए, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हो गई, हाउसिंग फाइनेंसिंग कंपनीज हो गई, प्राइमरी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हो गए, ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जैसे कि EXIM bank, NABARD, SIDBI, ये सारी चीजों के ऊपर ये लागू नहीं होता है। फिर इसके अलावा यहां पर यह भी बोला गया है कि जो बैंक्स हैं वो किसी भी प्रकार का एडिशनल कंपोनेंट नहीं लगा सकते in the rate of interest. मतलब मान लो अगर आपको बोल दिया गया कि आपके घर के लोन के ऊपर हम 8.9% इंटरेस्ट लगाएंगे, मान लो बोल दिया गया, तो बैंक धीरे से ये नहीं कर सकता कि उसका 9% कर दे, कि एडिशनली चुपके से यहां पर कह दे कि नहीं हमने ये एक्स्ट्रा चार्ज लगाया है, ये ये कारण है, वो सारी चीजें नहीं कर सकता, ये साफ साफ बोला गया है। मतलब कि आप देख सकते हो बोला ये भी जा रहा है आरबीआई के द्वारा, lenders will have to formulate a board approved policy. मतलब कोई भी बैंक जो भी पॉलिसी बनाएगी पीनल चार्जेस के लिए, इंटरेस्ट लोन के लिए, जो भी कुछ है वो बोर्ड से अप्रूव कराना होगा और उसके हिसाब से वो चार्जेस लगाए जाएंगे। अब क्वेश्चन यह है कि इसका कंज्यूमर्स के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा। देखिए डेफिनेटली यहां पर जो बोरोवर्स हैं, कंज्यूमर्स हैं, हम और आप जैसे लोग, इनको काफी फायदा होगा। क्यों? सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं, जो इंडिविजुअल बोरोवर्स हैं उनके ऊपर बहुत सारा चार्जेस नहीं लगेगा, क्योंकि यहां पर आरबीआई ने अपने गाइडलाइंस में यह भी कहा है कि this can not be higher than the penal charges applicable to non individual borrower. जैसे कि एनजीओ वगैरह हो गया, कोई आ, कोई संस्था हो गई, वो लोग भी लोन लेते हैं तो उनको सस्ते में लोन मिल जाता है। तो इसकी वजह से यहां पर यह बोला गया है कि जो इंडिविजुअल बोरोवर है, हम और आप जैसे लोग जो इंडिविजुअली बोरो करते हैं बैंकों से, तो बैंक हमसे उनसे ज्यादा चार्ज नहीं कर सकता। मतलब कि हमें सबसे लोएस्ट इंटरेस्ट जो चार्जेस हैं वही हमारे ऊपर भी लगाए जाएंगे। अब साथ ही साथ क्वेश्चन ये भी है कि ये सारी चीजें हम कैसे कंफर्म करेंगे कि ये सही चीजें से हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं। तो इसके लिए यहां पर आरबीआई ने साफ साफ कहा है कि जितने भी बैंक्स हैं जिनके ऊपर ये लागू होता है वो एक प्रॉपर जो अपना most important terms and conditions होता है, की फैक्ट स्टेटमेंट होता है, उसके अंदर मेंशन करना होगा। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता रहा था कि आजकल क्या होता है, बहुत लंबे चौड़े टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, रूल्स वगैरह होते हैं, तो वो तो बहुत बड़ा होता है, वो तो शायद कोई नहीं पढ़ता। लेकिन यहां पर एक होता है most important terms and condition, जिसमें एक पेज होता है जिसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं वो चीजें लिखी होती हैं। तो यहां पर क्या एग्जैक्ट चार्जेस होगा, कितना अमाउंट होगा, वो सारी चीजें इसके अंदर अब लिखी जाएंगी। मतलब आप साफ साफ आप देख पाओगे, फिर उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और साथ ही साथ वेबसाइट में भी इनको मेंशन करना होगा। और इसके साथ साथ ये भी बोला गया है कि यहां पर जो बोरोवर्स हैं उनमें कोई भी चेंजेस होता है, मतलब कि जो भी पीनल चार्जेस वगैरह है उसमें कोई भी चेंजेस होता है तो पहले बोरोवर को इन्फॉर्म करना होगा कि पहले 8.9% इंटरेस्ट था, अब इसको 9% किया जा रहा है, क्यों किया जा रहा है, क्या रीजन है, ये सारी चीजें बैंकों को बतानी पड़ेगी अपने कस्टमर्स को। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि ये सब कुछ कब से लागू होने वाला है। मैं आपको बता दूं आरबीआई ने कहा है फर्स्ट ऑफ जनवरी से, क्योंकि अभी तो बहुत सारे प्रोसेस होंगे, जो पेपर्स वगैरह हैं उन सब में बदलाव किया जाएगा बैंकों के द्वारा, क्योंकि जो टर्म्स एंड कंडीशंस वगैरह होता है लंबा चौड़ा होता है, राइट। तो बहुत सारी चीजों में अब बदलाव किया जाएगा, तो इसके लिए आरबीआई ने कुछ समय दिया है और फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 से ये लागू हो जाएगा। लेकिन इसमें मैं आपको एक और चीज बता दूं, बेसिकली जो क्रेडिट कार्ड हो गया, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स हो गए, ट्रेड क्रेडिट हो गया, कुछ चीजों के ऊपर ये लागू नहीं होता है, ठीक है, ये भी मैं आपको बता देता हूं। अब इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज है, यहां पर आरबीआई ने क्या किया है कि जो भी पर्सनल लोन होता है ना, मैं आपको बता दूं पहले पर्सनल लोन होता क्या है, क्योंकि बहुत से लोगों को शायद पता नहीं होगा। एक तो जैसे होम लोन हो गया, कार लोन हो गया, तो वहां पर तो क्या एसेट है, मान लो अगर आपने होम लोन लिया, आप नहीं चुका पाए तो आपका घर गिरवी रखकर वो बैंक बेच देगा और पैसा रिकवर कर लेगा। उसी तरह से कार हो गया, कार का लोन आप नहीं चुका पा रहे हो तो बैंक कार आपका ले जाएगा। लेकिन पर्सनल लोन क्या होता है, जो आप पर्सनली किसी चीज के लिए यूज करते हो, जैसे आप कोई रेफ्रिजरेटर, कोई वॉशिंग मशीन कुछ खरीद रहे हो, उसके लिए आपने लोन ले लिया, एजुकेशनल लोन ले लिया, ठीक है, कई सारी ऐसी चीजें होती हैं जो कंप्लीट करने के लिए किया जाता है, शेयर्स वगैरह आपने लिया, पर्सनली जो आप यूज करते हो ना उसको पर्सनल लोन कहते हैं। देखो ये पर्सनल लोन थोड़ा सा डेंजरस होता है, क्यों? क्योंकि इसमें कोई एसेट बैक नहीं है। जैसे होम लोन, कार लोन तो मैंने बताया कोई एसेट है, बैंक के पास पैसा नहीं आया तो बैंक वो ले जाएगा, तो इसकी वजह से यहां पर कम इंटरेस्ट रेट लगता है। पर्सनल लोन के ऊपर ज्यादा इंटरेस्ट रेट लगता है। तो अभी अगर आप देखोगे देश में टोटल जितना भी लोन दिया गया है बैंकों के द्वारा उसका 30% पर्सनल लोन है। लगभग 42 लाख करोड़ देश भर में ये पर्सनल लोन के फॉर्म में है। तो हुआ क्या है, यहां पर आरबीआई ने जो नई गाइडलाइंस जारी की है उसमें साफ साफ कहा है कि पर्सनल लोन जो लिया जाता है बोरोवर्स के द्वारा उसमें ऑप्शन देना पड़ेगा कस्टमर्स को कि आप अपना जो भी रेट लगता है ना इंटरेस्ट रेट, उसको फ्लोटिंग रेट से फिक्स्ड रेट में चेंज कर सकते हैं एंड फिक्स्ड रेट से आप फ्लोटिंग रेट में एक्सचेंज कर सकते हैं। समझ में आ रहा है? देखो बेसिकली क्या है कि आपने देखा होगा जो इंटरेस्ट रेट लगता है वो फ्लक्चुएट होता रहता है। जैसे कि आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का निर्णय आया कि जो रेपो रेट है उसको बढ़ाया जाएगा। अभी मान लो रेपो रेट है साढ़े छः परसेंट, अब इसको मान लो आगे बढ़ाकर सेवन परसेंट कर दिया जाएगा। तो जैसे जैसे रेपो रेट बढ़ता है तो आपके ऊपर जो इंटरेस्ट रेट लगता है लोन के ऊपर वो भी बढ़ता है, लेकिन डिपेंड करता है कि आपने किस तरह का चूज किया है, क्या आपने फिक्स्ड वाला चूज किया है या फिर फ्लोटिंग वाला किया है। फ्लोटिंग है मतलब रेपो रेट जैसे ऊपर नीचे होता रहेगा वो आपका चेंज होता रहेगा। तो आरबीआई ने कहा है कि यहां पर प्रॉपर जो ऑप्शन है वो कस्टमर को मिलना चाहिए कि वो ये चूज करना चाहता है या फिर वो चूज करना चाहता है। ध्यान रखिएगा मैं ये सिर्फ पर्सनल लोन के केस में कह रहा हूं क्योंकि ये सब चीज के ऊपर लागू नहीं हो सकता। तो ये कुछ बड़े चेंजेस किए गए हैं वो मैं आपको बताना चाहता था। एंड जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो in context with the companies in India who among the following is also known as residual owner? मतलब कि भारत में जो कंपनीज होती हैं उसके मुताबिक रेसिडुअल ओनर किसको कहते हैं, कौन से शेयर होल्डर को कहते हैं, आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।